हेलो दोस्तों आज मैं बताने जा रहा हूँ कि अगर आप btec करने की सुच रहे है आपका btec हो गया है तो आपको कौन-कौन से career options रहते हैं आप्टर बीटेक तो यह आज में बताने जा रहा हूँ चलिए देखते हैं अगर चैनल को नहीं सब्स्राइब कर देना ताकि ऐसे वीडियो में लाता हूँ तो आपको मिल जाए तो सबसे पहला है डाटा साइंटिस्ट जो डाटा अभी के लिए बहुत ज्यादा पॉपुलर आपको बहुत ज्यादा सूट करेगा उसके बाद है सबसे ज्यादा पॉपुलर बीटेक के बाद सब्सक्राइब कर सकते हो या किसी कंपणी के लिए भी कर सकते हो या फ्रीलाइंसिंग भी कर सकते हो उसके बाद है साइबर सेकुरिटी एक्सपर्ट आप साइबर सेकुरिटी एक्सपर्ट भी बन सकते हैं अगर आपने बीटेक किया हो है तो जो cyber attack होते हैं उसके लिए जो expert चाहिए होते हैं तो cyber security expert काम करते हैं उसके लिए उसके बाद है database administrator तो यह भी आप option चूज कर सकते हो जाप data प्लान करोगे उसे backup recovery जो काम रहता है data का बड़े-बड़े companies में तो आप कर सकते हो database administrator के तोर पर इसके अलाव भी और बहुत सारे options रहते हैं जैसे कि marketing manager होता है उसके बाद business consultant उसके बाद computer system analytics रहता है वो भी है उसके बाद service support specialist यह कुछ options है जो आप BTK के बाद कर सकते हो